Hello friends, I am Sumitra and welcome to TET Manthan. तो डिस्कस करेंगे आज हम इंग्लिश के पैसेज की कुछ ऐसी ट्रिक्स को, कुछ ऐसे सिंपल पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे जिससे कि डजेंट मैटर कि आपको सारी वोकेबलरी आती हो, डजेंट मैटर कि आपको इंग्लिश बहुत अच्छे से आती हो तभी आप पैसेज सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, आपको एक ठीक ठाक अंडरस्टैंडिंग भी है अगर इंग्लिश की तो भी आप आसानी से पैसेज को सॉल्व कर पाएंगे। और ये पंद्रह नंबर जो आपके बिल्कुल एक कहें ना बहुत ही फ्री के नंबर हैं, उसको आपको यहाँ से लेना है पैसेज से। एक सेम वीडियो आपको हिंदी के पैसेज की भी मिलेगी और एक आपकी इंग्लिश के पैसेज की मिलेगी। दोनों हम सॉल्व करेंगे और देखेंगे क्वेश्चंस को किस तरीके से डील करना है आपको पैसेज में। ठीक है, तो इंग्लिश में अगर आप देखेंगे, आप कहेंगे कि मैम बहुत सारे ऐसे वर्ड्स आ जाते हैं जिनकी हमें हिंदी नहीं पता होनी होती है। फर्स्ट चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपको सारे वर्ड्स की हिंदी कभी नहीं पता हो सकती, किसी को भी नहीं पता हो सकती है। सिर्फ आपको पैसेज का एक आइडिया लेना है, क्योंकि एग्जामिनर सिर्फ आपसे ये देखना चाहता है कि आपको अगर स्कूल में एज ए टीचर कोई डॉक्यूमेंट आपको दे दिया जाता है बाई चांस इंग्लिश में, आप उसको कॉम्प्रीहेंड भी कर पाते हो या नहीं कर पाते हो, आप उसको समझ भी पाते हो या नहीं पाते हो। हर एग्जाम में आप देखेंगे इंग्लिश का अनसीन पैसेज आता है, उसका सिर्फ इतना ही मानना होता है कि भाई ये जो बंदा एग्जाम में बैठा हुआ है इसको थोड़ा बहुत इंग्लिश का समझ है भी या नहीं है, इसके सामने कोई डॉक्यूमेंट आएगा ये उसको पढ़ के समझ भी पाएगा या नहीं पाएगा। यही चीज़ आपकी है कि बच्चों को आपको इंग्लिश पढ़ानी है वहाँ जा करके, तो आपको एटलीस्ट इंग्लिश की एक बेसिक समझ होनी चाहिए। ठीक है, यहाँ हम पैसेज की बात करेंगे कि अगर आपको बहुत कम अंडरस्टैंडिंग भी है अगर, तो भी आप पैसेज से कैसे आराम से क्वेश्चन से आंसर निकाल पाएंगे, उसकी हम बात करेंगे आज। ठीक है, तो कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो आप लोगों के साथ में मैं डिस्कस करूंगी कि क्या है जो हम देख सकते हैं पैसेज में। सबसे पहले आपको ध्यान रखनी है अंडरस्टैंडिंग, यानी कि आपका जो पैसेज है ना उसमें आपको एक एक वर्ड की हिंदी निकालने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ पैसेज का एक सारांश देखना है, पैसेज कह किस बारे में रहा है, किस बारे में जिक्र किया जा रहा है, पॉइंट क्या है पैसेज का। ठीक है, एक नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग आपको पैसेज के बारे में अपनी बनानी है कि अच्छा पैसेज में ये बात कही जा रही है। ठीक है, सेकंड पॉइंट अगर मैं बात करूं, ये मेरा खुद का पर्सनल ओपिनियन है, रीड द क्वेश्चंस फर्स्ट। सबसे पहले आप क्या करें, क्वेश्चंस को पढ़ लें। इससे क्या होगा, इससे होगा ये कि जब आप क्वेश्चंस को पढ़ेंगे सबसे पहले ना, अगर पैसेज पढ़ने बैठ जाएंगे फिर क्वेश्चन को पढ़ेंगे ना तो बड़ी कंफ्यूजन हो जाएगी। लेकिन अगर आप सबसे पहले क्वेश्चंस को पढ़ लेंगे तो कुछ टैग वर्ड्स जो है ना वो आपके माइंड में रह जाते हैं, अच्छा क्वेश्चन में ये पूछा गया था। फिर जब आप फटाफट से एक पैसिंग, पैसेज की रीडिंग लेंगे तो आपके माइंड में क्लिक कर जाएगा कि अच्छा ये वाला टैग वर्ड जो था वो क्वेश्चन में पूछा गया था। और तब आपको क्या करना है, जैसे ही पैसेज में वो टैग वर्ड आपको मिलता है आप कुछ इस तरीके से उसको डॉट लगा लेना, मतलब कुछ हाईलाइट कर लेना। ऐसा नहीं है कि वहाँ पे ड्राइंग करने बैठ जाना पूरा, कोई मतलब टोक देगा आपको टीचर भी कि क्वेश्चन पेपर में मत लिखो, वहाँ पे मतलब रंगीन ड्राइंग नहीं करनी है, बस हल्का सा या तो उसको आप इस तरीके से ब्रैकेट लगा लो जहाँ आपको टैग वर्ड मिल जाए कि अच्छा ये पॉइंट क्वेश्चन में था, वहाँ पे आप क्या करेंगे टिक करके रख लेंगे थोड़ा सा, तो आपको आइडिया रहेगा कि यहाँ मेरा आंसर निकल सकता है। ठीक है, इसके अलावा कुछ टैग वर्ड्स हैं जैसे कि कोई डेट मेंशन हो पैसेज के अंदर में, कोई नंबर दे रखा हो आपको, जैसे कि नाइनटीन नाइन्टी टू कुछ इस टाइप का नंबर दे रखा हो, ठीक है, 5000, 3000, 2000 इस तरीके का कोई नंबर हो, 1992 इस तरीके का कोई नंबर हो, मतलब सन दे रखा हो, या फिर आपको किसी का नेम दे रखा हो, कोई पर्टिकुलर किसी बंदे के बारे में बात की जा रही हो पैसेज में, तो ये टैग वर्ड्स आपको ध्यान रखने हैं। जब भी पैसेज में आए आप उनको वहाँ पे एक हल्का सा क्या करेंगे, डॉट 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 करके आप उसको मार्क कर लेंगे वहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा मार्क द इंपॉर्टेंट वर्ड और पॉइंट, जैसे कि मैंने बता दिया इंपॉर्टेंट वर्ड्स को जो आपको क्वेश्चन में नजर आते हैं उनको और पॉइंट्स को आप मार्क कर लेंगे पैसेज के अंदर में। सिनोनिम और एंटोनिम जो होते हैं वो ज़्यादातर ऐसा होता है कि हमें नहीं पता होते हैं, ठीक है, ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ में ऐसा होता है सिनोनिम और एंटोनिम नहीं पता होते हैं। यहाँ हमें क्या करना है, इसके ऊपर बैठ करके पूरा घंटा नहीं वेस्ट कर देना कि सिनोनिम एंटोनिम हमें पता नहीं है। यहाँ आपको क्या करना है, पैसेज के कॉन्टेक्स्ट में उस वर्ड को देखना है, पैसेज में जाना है, अच्छा भाई इस वर्ड का सिनोनिम पूछा है, अच्छा इसका पूछा है क्या, ठीक है, देखते हैं ये वर्ड यहाँ पे लाइन में किस लिए यूज़ किया गया है। वहाँ से अगर आपको आइडिया लगना होगा तो लग जाएगा, नहीं तो भाई अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो करके लगाना है उसको, ठीक है। पर पैसेज में अगर आप कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा सा लाइन को समझेंगे ना तो आपको समझ आ जाएगा, अच्छा ये वर्ड यहाँ पे ऐसे पॉजिटिवली यूज़ किया गया है और इसका हमें एंटोनिम बताना है, तो इसका ऑपोजिट बताना है, ठीक है, मिल जाता है। और यहाँ पे एलिमिनेशन जो मेथड है ना वो बहुत इस्तेमाल, मतलब अच्छा इस्तेमाल हो जाता है यहाँ पे सिनोनिम एंटोनिम में। तीन चार वर्ड अगर आपको थोड़े थोड़े उनकी मीनिंग भी पता हो ना, तो जो एक मीनिंग, एक वर्ड जिसका मीनिंग आपको नहीं पता है उस पर आप एक गेस लगा सकते हो कि भाई ये वाले का मीनिंग नहीं पता तो ये वाला कर सकते हैं, ठीक है, ये गेस काम कर जाता है कई बार। एक टाइटल और एक सेंट्रल आइडिया, इसके लिए आपको मैं एक बेस्ट एडवाइस करूंगी। टाइटल और एक सेंट्रल आइडिया के लिए आपको मैं हमेशा बोलती भी हूँ, कुछ पाँच सात पैसेज जो है ना वो पेपर से पहले सॉल्व करके रखो, उससे आपको आइडिया होगा कि आपके दिमाग में पैसेज का सेंट्रल आइडिया या टाइटल आप क्या निकालते हो, ठीक है, आपको पता चलेगा अच्छा ये पैसेज मैंने पढ़ा, मेरे हिसाब से इसका टाइटल ये है। फिर आप देखो CTET की जो आंसर की है उसमें टाइटल क्या दिया हुआ है, तब आपको चार या पाँच पैसेज में जब आप ये गलती करोगे ना कि मैं इस तरीके से सोच रहा हूँ इस टाइटल के बारे में और CTET आंसर इस तरीके से दे रहा है पैसेज में से निकाल के, आपको फटाक से आइडिया हो जाएगा कि भाई अच्छा इस तरीके से इसका टाइटल निकालना होता है। ज़रूरी नहीं है एक लाइन जो पैसेज में दस बार रिपीट हो रही है वही आपका टाइटल निकल जाए। कई बार ऐसा होता है कि जो वर्ड या जो चीज़ बहुत ज़्यादा रिपीट हो रही है पैसेज में वो आपका टाइटल या सेंट्रल आइडिया निकल जाता है, लेकिन ऐसा आजकल होता नहीं है, पैसेज इतना सिंपल नहीं आता है। टाइटल जो होता है वो उसके अंदर मतलब निहित होता है, अंदर पैसेज के अंदर छुपा हुआ होता है, तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा। जब पाँच सात पैसेज सॉल्व करोगे ना तो अपने आप आइडिया हो जाता है कि कहाँ पे दिक्कत आ रही है, कहाँ पे आप गलत निकाल रहे हैं आइडिया, कहाँ पे CTET क्या आंसर दे रहा है, ठीक है। तो चार पांच पैसेज आप सॉल्व करोगे, इतने में आपको समझ आ जाएगी ये चीज़। Don't try to translate every word, जैसे कि मैंने कहा पैसेज का हर एक वर्ड जो है वो आप ट्रांसलेट करने नहीं बैठेंगे वहाँ। भाई ऐसा होता है ना कि भाई हम पैसेज पढ़ने लगे हैं, आपको एक वर्ड की वहाँ पे हिंदी नहीं आ रही, अच्छा यार इसका मीनिंग क्या है, इसकी तो मुझे हिंदी नहीं आ रही, अब मुझे पैसेज समझ में नहीं आएगा, ये लाइन मुझे समझ में नहीं आ रही, छोड़ दो उसको, कोई बात नहीं। अगर किसी वर्ड की हिंदी आपको समझ में नहीं आ रही, इसकी क्या होनी चाहिए, कोई बात नहीं, उसको वहीं छोड़ दो, उसको आधा इंग्लिश में और आधा हिंदी में अपने माइंड में रख लो, अच्छा इसमें इस बारे में बात कही जा रही है, एक पर्टिकुलर वर्ड की हिंदी मुझे नहीं समझ में आ रही, कोई बात नहीं, आंसर में देखेंगे कैसे ढूंढना है उसको। तो एक वर्ड के ऊपर अटक के नहीं बैठना है कि एवरी वर्ड की आपको हिंदी निकालनी है, उसको ट्रांसलेट करना नहीं, एक मोटा मोटा आइडिया लेना है आपको पैसेज को पढ़ के कि अच्छा इस बारे में बात की जा रही है, तो ये मेरा काम है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चंस, बहुत लोग आपको ये ट्रिक देते होंगे कि भाई फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर जो है ना वो फर्स्ट पैराग्राफ में मिल जाएगा, सेकंड क्वेश्चन का आंसर जो है सेकंड पैराग्राफ में मिल जाएगा, थर्ड क्वेश्चन का आंसर थर्ड पैराग्राफ में मिल जाएगा। देखो पहले इस तरीके के पैसेजेस आया करते थे, लेकिन आजकल जो है ना ये ट्रिक्स जो हम लोग मतलब यूज़ करते हैं इसमें बहुत हद तक एग्जामिनर भी जो है, क्योंकि सिलेबस तो चेंज हो नहीं सकता, तो पेपर को किस तरीके से टफ बनाया जाए, तो क्या करेंगे, पहला ही क्वेश्चन आपसे ऐसा पूछेंगे जो पैसेज के बिल्कुल लास्ट स्टेंजा में आता हो, ठीक है, लास्ट वाले लाइन में आता हो। तो इस तरीके से तुक्के नहीं मारने कि फर्स्ट वाला हमें फर्स्ट में मिलेगा, ऐसा कई बार होता है कि मिल जाता है, लेकिन फिर भी आपको पूरे पैसेज में ध्यान से देखना है, क्वेश्चंस का सीक्वेंस आपको पहले पढ़ना है, क्वेश्चंस आइडिया हो जाएगा वहाँ से, उसके बाद में हमें जाना है अपने पैसेज पे। अब एक पैसेज सॉल्व करेंगे हम, उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि ये जो सारी कहानी हम बता रहे थे वो किस तरीके से हमें इस्तेमाल करनी है, ठीक है। तो ये हमारा पैसेज है, ये आपका CTET पेपर टू से लिया हुआ पैसेज है। कई बार पेपर वन में बहुत ईजी पैसेज आता है, इसलिए मैंने पेपर टू से इसको लिया है। 2018 का होगा शायद ये, ठीक है। आप जाके खुद चेक कर सकते हैं इसको और ऑफिशियल आंसर की के साथ में मैच कर लेना इसको, ठीक है। अब हम देखते हैं, मैं खुद को हाइड कर लेती हूँ एक बार के लिए। अब देखो इसके क्वेश्चंस को पहले देखते हैं, फिर पैसेज पे जाएंगे हम लोग। क्या बोला गया है, in our everyday conversation we use a limited number of words because, इसने कहा है कि हम अपनी एवरीडे की कन्वर्सेशन में लिमिटेड नंबर वर्ड को यूज़ करते हैं। क्या इसका आपका क्या है, और वोकेबलरी इज अनलिमिटेड, यानी कि हमारी वोकेबलरी जो है अनलिमिटेड है। We are not a genius like Shakespeare, हम लोग जीनियस नहीं है शेक्सपियर की तरह। Everybody is not highly educated, या फिर we repeat a lot of words. तो आंसर हम देखेंगे पैसेज में जब ये वर्ड आएगा कि हम बहुत सारे लिमिटेड नंबर ऑफ वर्ड्स को मतलब यूज़ करते हैं। How many words are usually used by an English speaking person, ये कह रहा है कि इंग्लिश स्पीकिंग पर्सन कितने वर्ड्स को यूजुअली यूज़ करते हैं, ठीक है। Three thousand, five thousand, ten thousand या फिफ्टीन थाउजेंड, इसको भी पैसेज में देखेंगे, ठीक है। अब आपको याद रखना है कि हमने कौन कौन से क्वेश्चंस को पढ़ा है। एक क्वेश्चन है यहाँ पे, which of the following word is most often used in English language, इनमें से कौन सा सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है जो कि, ठीक है। The the word that is similar in meaning to the word remarkable. अब रिमार्केबल यहाँ पे पैसेज में आपको दिया होगा, उसका हमें यहाँ पे सिनोनिम ढूंढना है। देखेंगे पैसेज में रिमार्केबल किस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ हुआ है। फिर आता है इसका ऑपोजिट वर्ड ढूंढना है। ऑर्डिनरी वर्ड होगा आपका पैसेज में और उसका आपको क्या करना है, ऑपोजिट ढूंढना है। इसके अलावा आता है which part of the speech is the underlined word in the following sentence. अब ये देखिए एक ये क्वेश्चन ऐसा है जो प्योर आपका ग्रामर से है, तो इसके लिए थोड़ी ना दुनिया भर की ग्रामर पढ़ने की ज़रूरत है। देखो ग्रामर पढ़ने को मैं मना नहीं करती क्योंकि आपको आगे EVS भी देना है, आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए ग्रामर, ठीक है। बट फिलहाल ये है कि CTET में आप इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। आगे के लिए तो आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए, मैं नहीं कहूँगी कि बिल्कुल आप बिना ग्रामर के बैठे रहो, बिल्कुल आपको आती ही ना हो, ज़रूर पढ़ना चाहिए। तो इतनी आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग होगी कि आप इस क्वेश्चन का आंसर निकाल लेंगे आराम से। यहाँ पे आपसे जो अंडरलाइन वर्ड है इसमें अंडरलाइन हट गया है क्योंकि मैंने ये वहाँ से हटाया है, तो एवर जो वर्ड है ये अंडरलाइन था यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका English is the most widely used language in the world because, किस लिए सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है इंग्लिश जो है आपकी। Shakespeare has written in English, ठीक है, उन्होंने रिटर्न किया इंग्लिश में, या फिर it is the richest language, या it has taken words from other languages, बहुत सारे वर्ड इन्होंने अदर लैंग्वेजेस से लिए हैं, या फिर it has half a million words in it, भाई इसके अंदर में कम से कम आपके पाँच लाख करीब जो है, हाफ अ मिलियन जो वर्ड्स हैं आपके वो इंग्लिश के अंदर होते हैं। ये हमने क्वेश्चंस पढ़ लिए सारे के सारे। अब हम देखते हैं कि हमारा जो पैसेज है वो क्या कहते हैं। अब फटाफट से पैसेज को देख लेते हैं एक बार के लिए। With more than three thousand language currently spoken, English undoubtedly is almost the richest of all languages. ठीक है भाई, पैसेज में कुछ वर्ड आया था ना रिचेस्ट करके, ठीक है, आगे देखेंगे। The Oxford English dictionary list about half a million word of which only two lakh are frequently used. कितने यूज होते हैं? दो लाख फ्रीक्वेंटली यूज होते हैं हाफ मिलियन में से। और तीन लाख जो वर्ड्स हैं आपके वो क्या है, technically and not found in ordinary dictionary. Ordinary यानी कि साधारण। अब आपको समझ में आ गया होगा कि not found in ordinary dictionary, तीन लाख जो वर्ड होते हैं वो टेक्निकल होते हैं और ऑर्डिनरी डिक्शनरी में मिलते भी नहीं है, ठीक है। The only language that can come near English is Chinese. English is Chinese, जो इंग्लिश के नियर एक लैंग्वेज है वो चाइनीज है। Apart from being the richest language, English also boast of being one of the most widely spoken, second only to Mandarin Chinese, ठीक है। तो ये क्या है आपकी मोस्ट वाइडली स्पोकन इंग्लिश है, सबसे ज़्यादा बोली जाती है, सबसे ज़्यादा घिसी जाती है। दिस रिमार्केबल अचीवमेंट, अब देखो ये क्या है आपकी रिमार्केबल अचीवमेंट। रिमार्केबल क्या होती है भाई, एक आश्चर्यजनक, एक असाधारण जो चीज़ होती है, ठीक है। Is only because of one thing that we all love to do copy. ये किस लिए है, इतनी अचीवमेंट किस लिए है इंग्लिश की भाई, हर जगह ये घिसी जाती है, तो किस लिए है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा कॉपी करना मतलब पसंद करते हैं। जैसे कि एक सिस्टर वर्ड है, for example is Spanish origin, ठीक है, ये वर्ड आपका स्पेनिश से लिया गया है। स्पटनिक वर्ड जो है आपका वो कहाँ से लिया गया, रशियन से लिया गया है। Restaurant is from France and super from Germany, ठीक है, ये आपका जर्मनी से लिया गया है। Even before the birth of the genius of drama William Shakespeare, the word genius and drama, ठीक है, तो यहाँ क्या है, कहाँ पे थी मैं, Even before the birth of genius of drama, William Shakespeare, the words genius and drama were adapted from Greek. ये सब कहाँ से लिए गए हैं, वर्ड जीनियस और ड्रामा ग्रीक से लिए गए हैं, अडेप्ट किए गए हैं। Now you must be wondering if English has anything original about it. अब आपको लग रहा होगा कि इंग्लिश में कुछ ओरिजिनल भी है, ठीक है, या सारे के सारे बाहर से लिए हुए वर्ड है इसके अंदर में, ठीक है। तो देखते हैं, well find it out. Did you ever try to find out how many words, different words of English we use in our daily life, ठीक है। कभी देखा है कि कितने ओरिजिनल वर्ड हम यूज करते हैं? Try to guess and then read Try to guess and then read on. A modern novelist has a vocabulary of anywhere between 10 to 15,000 words. ठीक है, William Shakespeare used at 30,000 words and only writer to come close, only writer to come close to him was James Joyce in Ulysses. ठीक है, we normally have a vocabulary of about 10,000 words of which only 5,000 are used in everyday conversation. अब हमने पहले क्वेश्चन में पढ़ा था कि हम 10,000 वर्ड्स में से कितने वर्ड्स होते हैं जो कि यूज़ करते हैं, तो कितना है 5,000 वर्ड्स हम यूज़ करते हैं। इसको आप याद रखेंगे, क्वेश्चन में हमने देखा था, ऑप्शन में 5,000 था। ठीक है जी, एवरीडे कन्वर्सेशन में this leads to a limited variety of words, this is because we repeated a lots of word. देखो अब उसने कहा था कि हम लोग क्या करते हैं, लिमिटेड वेराइटी है हमारे पास वर्ड्स की, तो हम क्या करते हैं, रिपीट करते हैं लॉट्स ऑफ वर्ड्स को। ठीक है, क्या करते हैं, रिपीट करते हैं। ये भी हमने ऑप्शन में देखा था, in conversation and in writing is the, ये देखो the, trying counting in this article and you will have proof of it. भाई ये जो द वर्ड है ना, इस आर्टिकल में 70 बार इस्तेमाल हो चुका है, आपको पता चल जाएगा। देखो हम लोग कितना रिपीट करते हैं वर्ड्स को, ये भी हमारे ऑप्शन में है। अब चलते हैं हम अपने ऑप्शंस के ऊपर, क्वेश्चंस के ऊपर। In our everyday conversation we use a limited number of words because, अब ये भी हमने पढ़ा, because we repeat a lot of words. अब देखो, अब मार लो ट्रिक इसके अंदर कि भाई पहले क्वेश्चन का आंसर पहले पैराग्राफ में मिलेगा, बिल्कुल नहीं मिलेगा। भाई देखो लास्ट में मिल रहा है यहाँ पे तो, है ना। तो यहाँ क्या आंसर रहेगा आपका, we repeat a lot of words. ठीक है, हम रिपीट करते हैं बहुत सारे वर्ड्स को। ठीक है, अब देखते हैं आगे, how many words are usually used by a English speaking person. अभी अभी हमने ये भी पढ़ा था कितने यूज करते हैं हम लोग, बहुत सारे वर्ड्स में से कितने ऐसे वर्ड्स हैं जो हम इस्तेमाल करते हैं, तो कितने करते हैं, 5000। अभी अभी हमने पैसेज में पढ़ा था ये भी, ठीक है, कि 5000 वर्ड्स हम इस्तेमाल करते हैं। अब देख लेते हैं इसमें क्या है कि which of the following word is most often use in English language. देखो हमें पैसेज के हिसाब से जाना है, पैसेज में क्या है, द वर्ड है जो सबसे ज़्यादा मोस्ट ऑफन यूज़ किया जाता है आपका। ठीक है जी, नेक्स्ट देख लेते हैं। अब हम देख लेते हैं कि वर्ड जो है आपका रिमार्केबल, ठीक है, इसका सिमिलर वर्ड पूछा है, सिनोनिम पूछा है, एंटोनिम मत ढूंढ लेना। रिमार्केबल जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक रिमार्केबल अचीवमेंट है, यानी कि भाई रिमार्केबल आप खुद समझ सकते हैं कि मतलब एक मतलब याद रखी जाने वाली, एक असाधारण, एक आश्चर्यजनक, मतलब वंडर वाली चीज़ होगी रिमार्केबल। तो इसमें रेमेडियल तो हो नहीं सकता कभी भी, ठीक है। रिमेनिंग यानी कि बचा हुआ हो गया, ऑप्शनल यानी कि आपको पता है ऑप्शनल हो गया, ठीक है। तो ये तीनों आपके अपने आप हट गए। यहाँ पे एलिमिनेशन जो मेथड है बहुत काम आता है। तो ये वर्ड है भाई, इसकी चाहे आपको हिंदी पता हो चाहे ना पता हो, रिमार्केबल का आपका क्या आएगा, एस, ये आपका एस्टोनाइशिंग वर्ड है जो ये वाला आपका इसका आंसर रहेगा, क्योंकि इन तीनों की तो आपको कम से कम पता है ना, तो ये वाला आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद में हम बात करते हैं the word is opposite in meaning of ordinary. अब ऑर्डिनरी का मतलब तो आपको पता है कि ऑर्डिनरी का मतलब होता है भाई साधारण चीज़ होना कोई, ठीक है। तो यूजुअल का मतलब भी साधारण होता है, ठीक है। कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है जटिल होना कोई चीज़, ठीक है। कॉम्प्लेक्स क्या होता है आपका, जटिल होना। और लाइबल क्या होता है, लाइबल तो आपका हो गया भाई किसी चीज़ के लिए उत्तरदायी होना। ओफो, लाइबल क्या होता है? किसी चीज़ के लिए उत्तरदायी होना। तो यहाँ आपको वैसे ही अपना आंसर मिल जाएगा कि भाई यूजुअल तो बिल्कुल सेम वर्ड हो गया ऑर्डिनरी से, स्पेशल जो है वो आपका होगा, ठीक है। कॉम्प्लेक्स यानी कि जटिल हो गया, वो बिल्कुल अलग हो गया, लेकिन हमें चाहिए ऑपोजिट, तो ऑर्डिनरी हो गया साधारण, ठीक है, साधारण और साधारण का उल्टा क्या हो गया आपका कॉम्प्लेक्स यानी कि जटिल। तो आंसर क्या रहेगा आपका? जटिल रहेगा, ठीक है। थर्ड नंबर आपका आंसर रहेगा। इस तरीके से एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग से आपको आंसर निकालना है। यहाँ क्या है, ये बिल्कुल आपका क्या है, अंडरलाइन वर्ड फॉलोइंग सेंटेंस, जो विच पार्ट ऑफ स्पीच कौन सा है आपका, तो ये आपका आंसर रहेगा एडवर्ब है ये आपका, ठीक है। ये तो आपको ग्रामर की पता होनी चाहिए तभी आएगा, नहीं तो नहीं आएगा भाई। English is the most widely used language in the world because, अब पूछा था, ये हमने पैसेज में पढ़ा था, तो इसमें क्या है, English has written in the Shakespeare, Shakespeare has written in English, उन्होंने लिखा इसलिए है। It is the richest language, अब हमने ये लाइन जो है बहुत बार पढ़ी है, अब हम सोचेंगे यही आंसर होगा कि इंग्लिश जो है रिचेस्ट लैंग्वेज है इसलिए ऐसा होगा, लेकिन ऐसा है नहीं, ठीक है। It has taken words from other languages, बिल्कुल ठीक बात है। सबसे ज़्यादा यूज़ क्यों की जाती है? क्योंकि इसने बहुत सारी भाषाओं के अलग अलग वर्ड्स जो है वो ले रखे हैं इंग्लिश में। बहुत सारे ऐसे वर्ड है जो आपने सुना होगा ना, ये लैटिन भाषा से लिया गया है, ये आपका ग्रीक भाषा से लिया गया है, ये आपका स्पेनिश से लिया गया है, ये आपका जर्मनी से लिया गया है। वो सारे कहाँ पे घिसे जाते हैं? हमारी इंग्लिश लैंग्वेज में घिसे जाते हैं, इसलिए सबसे ज़्यादा वाइडली यूज़ की जाने वाली लैंग्वेज है, यानी सबसे ज़्यादा बोली जाती है ये, क्योंकि इसमें बहुत सारे वर्ड्स आपके लिए गए हैं। तो इस तरीके से ज़रूरी नहीं है पैसेज में जो चीज़ बार बार रिपीट की जा रही है वो आपका आंसर हो, उसके अंदर छुपा हुआ आंसर आपका हो सकता है, ठीक है जी। तो ये आपके क्वेश्चंस थे जो पैसेज से निकलते हैं आपके। ये हमारा पैसेज था जिसके थ्रू हमने इन क्वेश्चंस को डील किया। तो आपने देखा पहले हमने क्वेश्चंस को पढ़ा, उससे हमें कुछ टैग वर्ड्स हैं जो आपके माइंड में रह जाते हैं और उससे हमारा पैसेज जो है वो ईजिली सॉल्व हो पाता है, चाहे आपको वोकेबलरी की नॉलेज हो, चाहे बहुत ही बेसिक नॉलेज हो, तब भी आपका काम चल जाता है, ठीक है। तो ये मेरी छोटी सी कोशिश थी। अब आपके लिए एडवाइस मेरी तरफ से सिर्फ इतनी सी रहेगी कि आप कम से कम पाँच से छः पैसेज जो है ना वो इस तरीके से प्रैक्टिस करें, तो आपको ना आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से आप जो है एक पैसेज की सिंपल लैंग्वेज को समझ करके और आप आंसर निकाल पाएंगे वहाँ से, ठीक है। और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में इसको ज़रूर शेयर करें, जिसको भी पैसेज में प्रॉब्लम होती है, जिसको भी इंग्लिश में प्रॉब्लम होती है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई बात नहीं, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग होने पर भी आप अपने पैसेज के मार्क्स को बचा सकते हैं। Thank you, keep learning, keep supporting and keep share.